Saint Joseph English medium school Vijaypur. Welcome back बच्चों। पहले हमने Rasoi Ghar पोयम को पढ़ा था। आज हम उसी के क्वेश्चन आंसर जोड़कर लिखो, फल तथा सब्जियों के रंग चुनकर लिख लिखिए, Rasoi Ghar में पकने वाली कौन कौन सी चीज़ें तुम रोज़ खाते हो, ये सब पढ़ेंगे। आप सभी बच्चे ध्यान से सुनेंगे। आज Rasoi Ghar की खिड़की मुन्ना मुन्नी खोल रहे हैं। अंदर देखा चकला बेलन चाकू छलनी बोल रहे हैं। मैं चाकू सब्जी फल काटूं, टुकड़ा टुकड़ा सबको बांटूं। गाजर मूली प्याज टमाटर छीलो काटो रखो सजाकर। गोल चांदी सी हूँ मैं थाली, बच सकती हूँ बनकर ताली। मुझमें रोटी सब्जी डाली और सभी ने चटपट खा ली। शब्द अर्थ पहला है छलनी जालीदार उपकरण, जिससे हम बच्चों चाय भी छानते हैं। दूसरा है सब्जी तरकारी। तीसरा छिलना, छिलका निकालना। चौथा है झटपट, तुरंत या तत्क्षण। प्रश्न एक, एक वाक्यों में उत्तर लिखिए। प्रश्न एक, खिड़की कौन खोल रहे हैं? खिड़की मुन्ना मुन्नी खोल रहे हैं। प्रश्न दूसरा, Rasoi Ghar के अंदर उन्होंने क्या देखा? Rasoi Ghar के अंदर उन्होंने देखा कि चकला बेलन चाकू छलनी बोल रहे हैं। प्रश्न तीसरा, चाकू का क्या काम है? चाकू सब्जी फल काटकर सबको टुकड़े में बांटने के काम में आता है। प्रश्न चौथा, थाली में किसे सजाकर रखना है? थाली में गाजर, मूली, प्याज, टमाटर सजाकर रखना है। प्रश्न पांचवा, थाली का आकार कैसा है? थाली का आकार गोल चांदी जैसा है। प्रश्न छठा, सभी ने झटपट किसे खा ली? सभी ने झटपट रोटी सब्जी को खा ली। दूसरा प्रश्न जोड़कर लिखिए। Rasoi Ghar, खिड़की। दूसरा चकला बेलन। तीसरा गाजर मूली। चौथा रोटी सब्जी।
थर्ड प्रश्न, तीसरा प्रश्न, फल और सब्जियों के रंग चुनकर लिखिए। बच्चों, सब्जियों और फलों के कौन सा रंग होता है वो आपने इसमें लिखना है। अब नंबर एक है बैंगन। बैंगन का कौन सा कलर होता है? बैंगनी। दूसरा धनिया हरा। तीसरा टमाटर लाल। चौथा मूली सफ़ेद। पांचवा मिर्च हरा। छठा चीकू भूरा। सातवां सीताफल हरा। आठवां संतरा केसरिया। नौवां सेब फल। दसवां केला पीला। फोर्थ, विभिन्न सब्जियों के नाम लिखिए। जमीन के नीचे उगने वाले, जमीन के ऊपर उगने वाले, लताओं पर उगने वाले। लताओं में उगने वाले मीन्स क्रीपर्स, जिसमें है जो है जो है सब्जियां जो उगती हैं। अब जमीन के नीचे जैसे मैंने आपको बताया पहली गाजर, अब ऊपर जो उगते हैं बैंगन, और जो है लताओं मीन्स क्रीपर्स में कौन है? कद्दू। तो इसके आंसर देखिए, जमीन के नीचे उगने वाले जो है गाजर है, आलू है, प्याज है, मूली है और अदरक है। अदरक को हम क्या बोलते हैं? जिंजर। जमीन के ऊपर उगने वाले जो है बैंगन है, टमाटर है, मिर्ची, शिमला मिर्च को आप क्या बोलते हो? डब्बू मिर्च बोलते हो आप। भिंडी। लताओं पर उगने वाले कद्दू मीन्स पंपकिन, लौकी बॉटल गॉर्ड और करेला मीन्स बिटर गॉर्ड। खीरा क्या होता है? कुकुम्बर। और ककड़ी को भी हम कुकुम्बर बोलते हैं और खीरे को भी हम कुकुम्बर बोलते हैं, जिसे आप सौतिकाई बोलते हो। प्रश्न पांचवा, Rasoi Ghar में पकने वाली कौन कौन सी चीज़ें तुम रोज़ खाते हो? एक सूची बनाओ। जैसे चावल के साथ हम दाल को जो है खाते हैं, ऐसे ही चावल, दाल, चपाती, सब्जी, रोटी, सांभर, पूरी, भाजी, इडली, चटनी। फिर देखिए, क्या पसंद है, क्या पसंद नहीं है। जैसे चीज़ें दी गई हैं, जलेबी, काजू बर्फ़ी, दूध पेड़ा, सोहन पापड़ी। अब बहुत पसंद है, थोड़ा पसंद है, बिल्कुल पसंद नहीं है। अब बहुत पसंद के कॉलम में आप में अगर आपको जलेबी पसंद है तो आप जलेबी लिखेंगे, काजू बर्फ़ी पसंद है तो आप काजू बर्फ़ी लिखेंगे, अगर आपको दूध पेड़ा पसंद है तो आप दूध पेड़ा लिखेंगे, अगर आपको सोन पापड़ी पसंद है तो आप सोन पापड़ी लिखेंगे। ये जो नाम है बहुत पसंद में कौन से जो आपको बहुत अच्छे पस, आपको आप इसको पसंद करते हो वो लिखेंगे। इससे थोड़ा पसंद करते हो आप दूसरे कॉलम में लिखेंगे, और बिल्कुल भी नहीं करते तो आप जो है वो कॉलम छोड़ देंगे।
और सेकंड है जैसे करेला, आलू, सेम, पालक, वो भी आप ऐसी कॉलम में लिखेंगे। थर्ड है आम, केला, अनार, सॉरी आम, केला, अंगूर, अनार। आपको कौन सा फ्रूट्स अच्छा पसंद है आप उस कॉलम में लिखेंगे। सेवन देखिए, कन्नड़ तथा अंग्रेजी शब्दों में लिखो। फर्स्ट जीरा, क्यूमिन सीड, दूसरा काली मिर्च, ब्लैक पेपर, तीसरा मेथी, फेन्यूग्रीक, चौथा सरसों, मस्टर्ड, पांचवा हल्दी, टर्मरिक, सिक्स छठा हींग, एसफोटिडिया, सातवां चावल, राइस, आठवां दाल, पल्सेस। अब एट्थ वन, चित्रों को देखकर शब्दों को जोड़ो। अब फर्स्ट जो है बच्चों, उसको हम क्या बोलते हैं? छिलनी। छिलनी क्या होता है? जिससे हम आलू को छिलते हैं। तो आलू को जो छिलते हैं उसे हम पिलर कहते हैं। आलू जिससे जो हार्ड चीज़ होती है उसको छिलने के लिए जो हम यूज़ करते हैं उसको Hindi में छिलनी कहते हैं और इंग्लिश में क्या बोलेंगे? पिलर। सेकंड क्या है आपका? चकला बेलन। थर्ड कौन सा है आपका? छलनी। और चौथा कौन सा है आपका? चाकू। पांचवा कौन सा है आपका? पहसुल। छठा कौन सा है आपका? कैंची। प्रश्न नौवां, स्वाद पहचानो और मिलान करो। करेला क्या होता है? कड़वा। खीर, हरी मिर्च तीखा। खीर मीठी या मीठा। इमली खट्टा। अब टेन, नीचे खाने पीने की कुछ चीज़ों के नाम लिखे गए हैं, उनके आगे लिखो कि उन्हें खाया जाता है या पिया जाता है या चूसा जाता है। अब पहला है आम। आम हम क्या करते हैं? चूसते हैं, तो आम चूसा जाता है। दूसरा है लस्सी मीन्स मचकी। अब मचकी को हम पीते हैं तो पी जाती है। तीसरा गन्ना, जिसे हम शुगर केन बोलते हैं, चूसा जाता है। चौथा है ककड़ी, खीरा भी कहते हैं, ककड़ी भी कहते हैं, कुकुम्बर जिसे बोलते हैं हम, खाई जाती है। और पांचवा है फनस। फनस मीन्स बच्चों जैक फ्रूट को ही हम Hindi में कटहल भी कहते हैं और फनस भी कहते हैं, तो उसे क्या करते हैं हम? खाते हैं, तो इसलिए खाया जाता है। छठा है दही, खाया जाता है। सातवां दूध पिया जाता है। आठवां शरबत पिया जाता है। नौवां बर्फ़ चूसा जाता है। दसवां खरबूजा खाया जाता है। ग्यारहवां लॉलीपॉप चूसा जाता है। बारहवां चाय पी जाती है। तेरह तेरहवां रोटी खाई जाती है। चौदहवां गोलगप्पे, गोलगप्पे को क्या बोलते हैं बच्चों? पानी पूरी। उसको हम क्या करते हैं? खाते हैं, तो खाए जाते हैं।
Thank you बच्चों, have a nice day.